लोकसभा चुनाव को लेकर हर एक पार्टी की तरफ से अपनी अपनी दावेदारी की जा रही है। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कांग्रेस महासचिव और सिरसा लोकसभा सीट से कांग्रेस प्रत्याशी कुमारी सैलजा जी। मैम, बहुत बहुत स्वागत है Khabrain Abhi Tak पर।
धन्यवाद।
मैं आपका भाषण सुन रहा था, आपने कहा कि ये चुनाव अब बीजेपी वर्सेज जनता का हो चुका है, मेरी तो अब कोई ज़रूरत ही नहीं रही। इस कॉन्फिडेंस की और इसकी वजह क्या है?
नहीं, कॉन्फिडेंस नहीं है, ये मेरा लोगों में विश्वास है, क्योंकि लोग आज इस कदर दुखी हैं भाजपा के 10 साल के कुशासन से कि वो विकल्प कांग्रेस में ही देखते हैं। कांग्रेस ने, जैसा मैंने कहा, कभी बरगलाया नहीं और भाजपा ने कभी सच बोला नहीं। लोग तुलना करते हैं और आज कांग्रेस की ओर आ रहे हैं लोग, और लोग चाहते हैं कि अगली सरकार कांग्रेस की बने, हमारी इंडिया अलायंस की बने।
लेकिन सत्ता पक्ष का ये कहना है कि जनता ने कांग्रेस को तो बहुत वक्त दिया, विश्वास किया, अब कांग्रेस विश्वास खो चुकी है, तो अब तो कांग्रेस कोशिश कर रही है कि अपने आप को जो जनाधार है वो बचा रहे, आने वाले वक्त में चुनाव लड़ने की तैयारियों में लगी रहे।
आप, आप ये बिल्कुल उल-, उल्टी बात वो कह रहे हैं। अब वो अपने आप को बचाने की फिराक में हैं। Congress पार्टी ने लोगों का दिल जीता है, ठीक है, बीच में भाजपा ने झूठ बोलकर ज़रूर लोगों के बीच में आए, सत्ता ली, लेकिन ये लोकतंत्र है, हमारा लोकतंत्र में विश्वास है और लोगों में विश्वास है। बिल्कुल आगे भाजपा अपनी जगह ढूंढेगी।
मैम, सिरसा की अगर बात की जाए, हमने यहाँ पर अलग अलग लोगों से बात की, प्रोग्राम किया, तो उन्होंने कहा कि यहाँ पर ना कुछ मुद्दे हैं, एक नशे का मुद्दा है। मैंने बीजेपी प्रत्याशी से भी बात की, उन्होंने कहा कि हम इस पर काम करेंगे। आप इस मुद्दे को सिरसा के लिहाज से, इस लोकसभा क्षेत्र के लिहाज से किस तरह से देखती हैं और इस पर क्या कुछ कहेंगे?
तो हमारा पूरा क्षेत्र, यहाँ दो चीज़ें हैं युवाओं के सामने, एक तो है नशा और दूसरा है बेरोज़गारी। दोनों चीज़ों पर भाजपा ने काम नहीं किया और 10 साल से इनकी सरकार थी। मुझे बताइए क्यों नहीं इन्होंने धरपकड़ की, क्यों नहीं इन्होंने बड़ी मछली पकड़ी, क्यों इन्होंने हमारे युवा की जवानी लूट ली? तो इस चीज़ का जवाब तो एक और उनको देना पड़ेगा। दूसरी बात, ये सख्ती क्यों नहीं हुई? क्या कहीं मिली भगत थी या इच्छा शक्ति नहीं थी? तो जो भी है इनका फेलियर रहा है, लेकिन हमारे युवाओं की ज़िंदगी ज़रूर उन्होंने बर्बाद कर दी है।
एक सवाल ये कि कांग्रेस की मजबूती के लिए, कांग्रेस के प्रत्याशियों की जीत के लिए कांग्रेस की एकजुटता कितनी जरूरी है?
हम्म, जी,
कांग्रेस की एकजुटता कितनी जरूरी है आज के मौजूदा हालात को देखते हुए, जब आप लोग ये कहते हैं कि लोकतंत्र बचाने की लड़ाई?
सब एकजुट होकर चुनाव लड़ रहे हैं। आपने देखा, चाहे हमारा वर्कर है, चाहे सभी यहाँ पे आपको बैठे दिखे, सब चुनाव लड़ रहे हैं।
कल नैना चौटाला की गाड़ी पर पथराव हुआ था, काफिले पर हमला हुआ था, जब इस तरह का विरोध प्रदर्शन देख
ये, ये नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए कभी। देखो, हिंसा तो कभी नहीं। लोकतंत्र और किस बात का है? लोकतंत्र तो इसी बात का है कि वोट के, वोट की चोट देनी होती है।
400 पार के नारे पर यह कहा जा रहा है कि अब ये बहुत पीछे छूट चुका है। इस वक्त आप बीजेपी की स्थिति क्या देख रहे हैं?
शायद ये खुद भी छोड़ चुके हैं इसको पीछे, खुद भी छोड़ चुके हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया ma'am, thank you very much.